Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Ubre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल magnet brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। बिल्कुल फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी ऐसा नहीं सर जो छोड़ा जाता है। आप सभी जानते हैं magnet brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे 100% क्वालिटी वाइज एजुकेशन आपको दी जाती है, जिसमें इंग्लिश मीडियम पे क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, सारे topic wise, NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP and PYQs, सब कुछ करवाया जाता है। वहीं हिंदी मीडियम चैनल पे क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें CBSE दिल्ली बोर्ड के साथ चार स्टेट बोर्ड को कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। बढ़िया और शानदार तरीके से। मैंने कहा ना मजा आ जाएगा, एक नंबर। कैसे? एक नंबर, एक नंबर, बिल्कुल एक नंबर, एक नंबर, बिल्कुल मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात यहां से यहां तक नहीं है। साथ ही साथ आपको ई बुक्स एंड E-Notes ये भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां से आप अपने नोट्स को और अपने ई बुक्स को ग्रैब कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। तो सर आज क्या पढ़ेंगे? सर आज बायोमोलिक्यूल, विटामिन्स हो गया था भैया, विटामिन्स हो गया था, अब गाड़ी है आज आगे की तरफ, बिल्कुल। और आज देखेंगे चैप्टर नंबर टेन में protein. क्या देखने वाले हैं सर जी? प्रोटीन्स। क्या देखने वाले हैं सर जी? प्रोटीन्स। मजेदार, शानदार, लाजवाब, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं आने वाली। किसमें नहीं आने वाली बेटा? protein में। मतलब protein बढ़िया है सर, आनंद आएगा, है ना, अति आनंद, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं होने वाली। मैंने कहा ठीक है सर जी, मैंने कहा अब आप बोल रहे हैं तो मानना तो पड़ेगा, अगर आप बोल रहे हैं तो मानना तो पड़ेगा, मतलब protein तो करना पड़ेगा सर, protein तो करना पड़ेगा, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। और बढ़िया मजेदार भी रहेगा, एक तरफा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, protein हो जाएगा सर, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप कहते हो ना कार्बोहाइड्रेट इंपॉर्टेंट है सर, protein से तो आपकी बॉडी बनी है। जी हाँ, आपने सुना होगा जिम वाले, अरे यार protein की कमी हो रही है, protein लेना है, protein लेना है, protein लेना है। मतलब कहीं पर कुछ इंजरी हो जाती है ना तो भी हाई protein डाइट लेनी होती है। मतलब आपकी पूरी बॉडी सर, क्योंकि देखो यार सबसे छोटा अमीनो एसिड्स होता है, अमीनो एसिड जोड़ के भैया आगे बनाता है, फिर उससे आगे बन के और बॉडी तैयार, मतलब पूरी बॉडी का जो सारी चीजें फॉर्मेशन है, protein बहुत इंपॉर्टेंट है सर, फंडामेंटल है, एकदम फंडामेंटल। मजा आएगा इसके अंदर, एकदम आग लगा देंगे सर, टेंशन नहीं लेना है, बस आपको मेरे साथ पढ़ाई करनी है, जम के पढ़ाई करनी है, और ठीक है। चलो, protein are the most abundant biomolecule of the living system. देख लो सर पहला पॉइंट ही कतई जहर है, ठीक है, कि protein are the most abundant biomolecule of the living system. मैंने कहा ठीक है। Chief source of protein are milk, cheese, pulses, peanuts, fish, meat etcetera. इन सबसे आपको मिल जाता है क्या भैया? protein मिल जाता है। क्या मिल जाता है भैया? protein मिल जाता है। मैंने कहा ठीक है सर, इन सबसे आपको protein मिल जाता है, ये बात तो आपको पता ही होगी, बिल्कुल बेसिक सी बात है। क्या है सर जी? बिल्कुल बेसिक सी बात है। Milk, cheese, pulses, peanut, fish, meat etcetera, इसमें अच्छा खासा ह्यूज अमाउंट ऑफ protein आपको देखने को मिलता है। They occurs in every part of the body and forms the fundamental basis of structures and functions of life. देख रहे हो सर, हर चीज करवाने में, मतलब आप समझ रहे हैं, fundamental basis of structures and functions of life सब करवाने में बहुत मायने रखता है कौन? हमारा protein. कौन सर? protein. ठीक है sir. They are also required for growth and maintenance of the body. क्या sir? Growth and maintenance of body, इसके लिए भी जरूरी होता है। मैंने कहा ठीक है सर। अब ये क्या है सर? ये पता है, हम जानते हैं लैटिन और ग्रीक वाला आप जानते हो। ये जो protein वर्ड है ये कहां से आया है देखिए जरा, ये जो वर्ड protein है ये ड्राइव हुआ है ग्रीक वर्ड से। किससे सर? ग्रीक वर्ड कौन सा सर? प्रोटियस। और प्रोटियस का मतलब होता है प्राइमरी, मतलब सबसे जरूरी। प्राइमरी मतलब सबसे जरूरी, which means primary और प्राइम इंपॉर्टेंस, इसीलिए इसको protein नाम दिया गया है। और all proteins are polymer of alpha amino acids, मतलब protein जो है ना सर हाई मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है। जैसे एग्जांपल देता हूं, मतलब अगर आपके सामने अभी रूम में ही बैठे होंगे तो सामने एक वॉल होगी पूरी ऐसी ऐसी, तो ये वॉल कितनी बड़ी है, इसको कहेंगे अपन पॉलीमर। इस वॉल को अपन क्या कहेंगे? पॉलीमर, हाई मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर। ठीक है, अब ये वॉल किससे बनी है अगर मैं ये पूछूं तो, तो आप कहोगे छोटी छोटी ब्रिक से बनी है, ऐसे ऐसी ब्रिक से बनी है ना। इन ब्रिक को रिपीट करते चले आओ, रिपीट करते चले आओ, आपकी पूरी की पूरी क्या बन जाएगी भैया? वॉल बन जाएगी, है ना। ऐसे ये आपकी पूरी वॉल बन जाएगी। मतलब एक ब्रिक है उसको रिपीट करते चले आओगे तो आपकी एंटायर वॉल तैयार हो जाएगी। तो ये जो एक सिंगल ब्रिक है, ये जो एक सिंगल ब्रिक है जिसको बार बार रिपीट करने पे आपका एंटायर वॉल तैयार हो रही है, इसी को अपन कहते हैं हम, इसी को अपन कहते हैं मोनोमर।
मोनोमर, सिंगल यूनिट। क्या कहते हैं? Monomer, single unit. जैसे आपकी बॉडी में सेल्स हैं, सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, फिर आगे कहानी चलती गई। तो ऐसे ही जो पॉलीमर होता है, सॉरी protein होता है, वो एक पॉलीमर होता है। और ये पॉलीमर किससे बना होता है सर? Amino acid. तो जो अमीनो एसिड्स होता है वो क्या कहलाता है? मोनोमर कहलाता है। क्या कहलाता है? मोनोमर। मतलब protein जो होता है वो बना किससे भैया? अमीनो एसिड्स। और कौन से amino acids? Alpha amino acids. कौन से sir? Alpha amino acids, alpha amino acids. रुक जाओ एक मिनट। अल्फा अमीनो एसिड्स, ये ठीक है, किससे बने? Alpha amino acids. मैं अभी बताऊंगा अभी आपको, टेंशन मतलब बहुत इजी है, बहुत ज्यादा इजी है सर, है ना। अभी अमीनो एसिड्स के शेप वगैरह सारी चीज बताने वाला हूं, बिल्कुल सिंपल होता है। ये एक हमारा एच लगा होता है। अमीनो एसिड एक ऐसी चीज जिसके पास कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी होता है और अमीन ग्रुप भी होता है, और यहां पर हमारी चेन होती है आर, ये बार बार चेंज होती जाती है तो अमीनो एसिड्स बदलते चले जाते हैं। तो इसको अपन कहते हैं अल्फा अमीनो एसिड्स। अब अल्फा क्यों बोला गया वो भी सुन लो सर। जिस कार्बन पे अगर आप देखें तो आपका ये मेन फंक्शनल ग्रुप है और ये इस फंक्शनल ग्रुप से ये कार्बन जुड़ा है तो इसको क्या कहेंगे? अल्फा कार्बन। तो अल्फा कार्बन से जो अमीन ग्रुप जुड़ा होता है, इसीलिए अल्फा कार्बन से क्या जुड़ा है? अमीनो ग्रुप, इसीलिए इसको बोला गया है अल्फा अमीनो एसिड्स। क्या कहा गया है? Alpha amino acids. अगर बीटा से जुड़ा होता तो beta amino acids, gamma carbon से जुड़ा होता तो गामा अमीनो एसिड्स। इस तरीके से अपन को देखने को मिलता है। चलो ठीक है, तो बात समझ गए। अभी अपन आने वाले हैं सर, अमीनो एसिड्स को निपटा के मानेंगे, टेंशन नहीं लेना, टेंशन नहीं लेना। अमीनो एसिड्स को अभी निपटा के मानेंगे, पूरी जान से, पूरी शान से, पूरे एक तरफा तरीके से। जल्दी आ जाओ, जल्दी जल्दी जल्दी, मजेदार बात है भाई, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं? अगर दिक्कत हो तो बता दीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी, पक्का डन। चलो अब देखो, Amino acids contain amino group, अभी बताया मैंने, amine group, amino group and a carboxylic group, and a carboxylic functional group. ठीक है, अभी बताया था। ये देखिए, ये जोड़ा मेरा कार्बोक्सिलिक एसिड और ये जोड़ा मेरा NH2।
ये, और एक इसके पास हाइड्रोजन होता है और एक आपकी चेन होती है, और ये चेन बदलती जाती है। ये जो कार्बन चेन है ये बदलती जाएगी और ये चेन बदलती जाएगी तो भैया हमारा जो अल्फा अमीनो एसिड है वो उसके नाम भी चेंज होते जाएंगे। वो अल्फा अमीनो एसिड्स तो होंगे लेकिन उनके नाम भी चेंज होते जाएंगे कि आप कौन सा है, आप कौन सा है, आप कौन सा है, ऐसा चलेगा। ठीक है, इस तरीके से चलता चला जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Depending upon the relative position of amino group with respect to the carboxylic group. कह रहा है अमीनो ग्रुप की पोजीशन इसके ग्रुप के कंपैरिजन में, उसके हिसाब से अमीनो ग्रुप्स के, आ, अमीनो एसिड्स के नाम रखे जाते हैं। अगर अमीनो ग्रुप अल्फा पे लगा है तो क्या कहलाएगा, अल्फा अमीनो एसिड्स। और अगर बीटा कार्बन पे अमीनो ग्रुप लगा है तो क्या कहलाएगा, बीटा अमीनो एसिड्स। अगर गामा पे लगा है तो क्या कहलाएगा, गामा अमीनो एसिड्स। इस तरीके से देखिए, are acids can be classified as alpha, beta, gamma amino acids and so on. लेकिन जब हम protein को तोड़ते हैं, protein को टुकड़ा टुकड़ा कर देते हैं, protein को एकदम तोड़ तोड़ के, ए, चल छोटे से छोटे में, तो वहां हमें अल्फा अमीनो एसिड्स ही मिलते हैं। मतलब protein जो बन रहा है, जो हमारे लिए protein काम का है, वो protein अल्फा अमीनो एसिड से ही बना हुआ है। देखो, only alpha amino acids are obtain on hydrolysis of protein, यही कहा था, सिर्फ अल्फा अमीनो एसिड्स ही मिलते हैं हमें हमेशा। क्या मिलते हैं? अल्फा अमीनो एसिड्स ही हमें मिलते हैं। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हम सिर्फ अल्फा अमीनो एसिड्स पढ़ते हैं और कुछ नहीं पढ़ते, क्योंकि हमें बाकियों से मतलब नहीं है। अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। ठीक है, तो ये देखिए, ठीक है, they may contain other functional group also, उनके पास अदर भी फंक्शनल ग्रुप हो सकते हैं, लेकिन ये स्ट्रक्चर कॉमन होगा, ये स्ट्रक्चर कॉमन होगा। देखिए बिल्कुल इसी को कहा जाता है अमीनो एसिड्स। और आर क्या है आपकी साइड चेन, आर, आर क्या है आपकी साइड चेन। जल्दी देखो, आर क्या है आपकी साइड चेन, जल्दी देखो, जल्दी जल्दी देखो, जल्दी। कोई दिक्कत, कोई भी प्रॉब्लम हो तो बता दीजिए, <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं है? <clears throat> जल्दी हो गया, क्लियर है, पक्का डन हो जाए तो बता दीजिएगा, तो आगे बढ़ेंगे अपन जल्दी। ठीक है, ये देखिए अब समझेंगे। अब भैया इनके नाम क्या है, आपने तो कह दिया अल्फा अमीनो एसिड्स, आपने तो कह दिया अल्फा अमीनो एसिड्स, है ना, बेसिक स्ट्रक्चर भी बता दिया आपने अल्फा अमीनो एसिड्स का, क्या ये बता दिया, आपने तो कह दिया, हमने मान लिया, अब यह आर ग्रुप चेंज होगा तो हमारी तो दिक्कत बढ़ जाएगी ना। एक बार इस आर की जगह पे एच लगता है तो इस अमीनो ग्रुप का क्या नाम रखा जाएगा? फिर इसके जगह पे एक बार मिथाइल लगता है इस आर की जगह पे, ये देखो इसका क्या नाम रखा जाएगा। तो ऐसे आर चेंज होते जाएँगे तो अमीनो एसिड भी तो चेंज होते जाएँगे, उनका नाम कहां से रखोगे? तो सर जी मतलब बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है, मतलब आगे झोल होने वाला है। मैंने कहा ठीक है। तो क्या हुआ सर, इनके सबके नाम जो है रिफ्लेक्ट करते हैं इनकी प्रॉपर्टी को, इनके जो नाम रखे गए ना इनकी प्रॉपर्टी को रिफ्लेक्ट करते हैं। मतलब जैसे कि <clears throat> अगर मैं आपसे बोलूं, कभी होता है ना, आ, कभी छोटे बच्चे थोड़ा सा हेल्दी होता है, बढ़िया गाल वाल फूले रहते हैं, तो उसका नाम गोलू रख देते, क्योंकि गोलू मोलू दिख रहा था, क्या रख देते, गोलू रख देते, ठीक है। तो ये मैं इस तरीके से बता रहा हूँ कि उसकी प्रॉपर्टी को रिफ्लेक्ट कर दिया उसने कि वो थोड़ा सा हेल्दी और गोलू मोलू था तो उसका नाम क्या रख दिया, गोलू रख दिया। तो इस तरीके से चलता है। तो यहाँ पे भी ऐसी चीजें होती है। देखो मैं बताता हूँ, देखो बिल्कुल, अरे बस ध्यान से सुनना, मजा आएगा, कहानी है पूरी, है ना, कहानी है पूरी। All amino acids have tribal names, tribal names, उनको एक कुछ ना कुछ नाम दिया गया हुआ है, ठीक है, which usually reflect the property of the compound और इट्स सोर्स। वो उस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज और उसके सोर्स बताते हैं। मैंने कहा ठीक है सर। जैसे एग्जांपल के तौर पे पहला जो अमीनो एसिड्स होता है वो होता है ग्लाइसिन। क्या होता है? ग्लाइसिन। तो ये जो ग्लाइसिन होता है, glycine is so named since it has sweet in taste. क्या होता है? स्वीट इन टेस्ट होता है वो, ठीक है। Glycine is so named since it is sweet in taste. ये वाला जो अमीनो एसिड्स होता है वो स्वीट इन टेस्ट होता है। ग्रीक में इसको बोला गया था ग्लाइकोस। ग्रीक में इसका नाम पहले क्या रखा था ग्रीक लैंग्वेज में? ग्लाइकोस, जिसका मतलब होता था स्वीट, जिसका मतलब होता था स्वीट। तो देख रहे हैं इसकी प्रॉपर्टी से मिलते जुलते नाम है। फिर आएगा टायरोसिन। क्या आएगा? Tyrosine. It was obtain from cheese. इसको कहां से मिला? इसको ऑब्टेन कहां से किया? चीज से। इन ग्रीक टायरोस का मतलब होता है चीज। ग्रीक में टायरोस का मतलब होता है चीज, तो वहां से उसको ऑब्टेन किया जा रहा है, इसलिए उसका नाम क्या रख दिया? टायरोसिन। मैंने कहा ठीक है, बिल्कुल। अमीनो एसिड्स आर जनरली, अच्छा अमीनो एसिड्स को क्या होता है कि पूरा नाम लिख के नहीं बताते, फर्स्ट थ्री लेटर लिख दो या फर्स्ट लेटर लिख दो। अब जैसे ग्लाइसिन है तो ग्लाइसिन का में आ जाएगा जी एल वाई या फिर जी, इससे भी अपन इसको रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये टायरोसिन में टी वाई आर या फिर सिर्फ टी, ठीक है। Amino acids are generally represented by a three letter symbol, first three letter, ठीक है। Sometimes one letter symbol is also used. Structure of some commonly occurring amino acids along with their three letters and one letters symbol are in given in the table. अभी एक टेबल आएगा, उसमें ये सारी चीजें गिवन रहेंगी, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। टोटल आपके पास 20 अमीनो एसिड्स हैं। कितने भैया? 20 अमीनो एसिड्स।
भैया 20 अमीनो एसिड्स है आपके पास, टोटल 20 अमीनो एसिड्स हैं, ये बात याद रखिए सर, मजा आएगा इस पे। 20 अमीनो एसिड्स, कोई दिक्कत तो नहीं? क्या है? 20 अमीनो एसिड्स, बिल्कुल 20 अमीनो एसिड्स, ये बात मान के चलिए। तो 20 अमीनो एसिड्स अपन को इसके अंदर पढ़ने, अभी सारे मैं बताऊंगा, काम के भी है, अच्छे भी है, बढ़िया तरीके से। एक बार जल्दी नोट डाउन करो, एक बार जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे, मजा आ जाएगा, एक नंबर मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं होने वाली। जल्दी बताओ, पक्का क्लियर है? पक्का क्लियर है? हो जाए क्लियर तो बता दीजिएगा। डन हो गया? हो गया पक्का? चलो अब यहां देखेंगे sir, natural amino acids, natural amino acids, यही बताया था मैंने अभी शेप, भाई शेप तो यही बताया था, नेचुरल अमीनो एसिड्स, एक साइड अमीनो ग्रुप होगा, एक साइड COOH ग्रुप होगा, एक साइड आपका H होगा और एक साइड आपके क्या आर, आर मतलब आपकी साइड चेन, आर मतलब आपकी साइड चेन। क्या हो जाएगा भैया? आर मतलब आपकी side chain, side chain, R मतलब साइड चेन। मैंने कहा ठीक है सर, अब ये बदलती जाएगी और आपका अमीनो एसिड बदलता जाएगा। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा ये तो आपने बता ही दिया, हमको कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर। अब देखो सर, हाँ सबसे पहले वो कह रहा है साइड चेन में एच लगा दो। देखो मैं आपको बताता हूं पूरा ऐसा ऐसा बनाते हैं तब मजा आता है। एक तो एच होता ही है और ये आर लगा हुआ है, ये साइड चेन होती है, ये जो आर है ये साइड चेन होती है, ये जो आर दिख रहा है यही आपकी साइड चेन होती है। तो अब भैया ये साइड चेन को बदलना है, पहले किससे रिप्लेस कर रहे हैं? एच से। तो ये साइड चेन अगर हटा के यहां पर मैंने एच लगा दिया तो ये जो बन गया ना सर, इसी को कहते हैं ग्लाइसिन। इसी को क्या कहा जाता है? ग्लाइसिन। और इसको बताएंगे कैसे? G L Y, glycine amino acids, और ये जी, ठीक है। ये सारे अमीनो एसिड्स बता रहा हूं मैं, protein नहीं बता रहा हूं भैया। अमीनो एसिड्स कितने टाइप के होते हैं? 20 टाइप्स के, और इसमें भी दो होते हैं, इसेंशियल अमीनो एसिड्स और नॉन इसेंशियल, वो अभी सब बताऊंगा, टेंशन नहीं लेना है। तो पहला अगर यहां पर एच लगा दिया, बस यही बदलेगा, बाकी सब सेम। ये एच लगा दिया तो भैया आपका ये हो गया ग्लाइसिन, और ये सबके सब अल्फा अमीनो एसिड्स है, कोई भी बीटा गामा नहीं है, सबके सब अल्फा ही है, क्योंकि protein के हाइड्रोलिसिस पर सिर्फ और सिर्फ हमें क्या मिलते हैं? Alpha amino acid. मैंने कहा ठीक है।
अच्छा, अब आता है एलेनिन। इसमें क्या होता है, इस एच को हटा के सी एच थ्री लगा दीजिए। <coughs> अब ये बन गया एलानिन। देखिए ना, आर को रिप्लेस करके सी एच थ्री। और इसको कैसे बताएंगे, ए एल ए, एलेनिन को ए एल ए और कैपिटल ए से बताएंगे। ये देखो, मैंने कहा ही था, ये है एलेनिन। क्या है सर आपका, एलेनिन। पहले था क्या था, ग्लाइसिन। देख रहा हो, नींद नींद चला आ रहा है, जैसे वो सिंधी में नहीं होता वानी, ठीक है, है ना। काफी सारे अपने टीचर्स है, आप लोग जानते होंगे, किशोर तेजवानी सर, है ना, मुस्कान सतलानी मैम, ठीक है, प्रियंका दुदानी मैम। तो वो जो सिंधीज में चलता है ना वानी आनी, वैसे ही अपने यहाँ पे भी चलता है ये आइन आइन करते हुए, ठीक है भाई। इट्स जस्ट एन एग्जाम्पल है ना, ऑफेंड मत हो जाना नहीं तो। चलिए ठीक है, फिर आता है वेलिन, ठीक है। अच्छा, इसको बहुत से लोग वेलिनिन कह देते हैं, लेकिन वेलिन होता ही है। और सर इस पे हैशटैग क्यों लगाया? मैंने कहा भैया हैशटैग याद रखिएगा, आखिरी में समझाऊंगा हैशटैग क्यों है। वेलिन, वेलिन में क्या होता है मैं बता रहा हूं। वेलिन में होता है सर एक सी एच है और उससे पीछे दो सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, कुछ इस तरीके से। ये देखो ना, सी एच ए और दो सी एच थ्री जुड़े, तो ये जो कंपाउंड जुड़ गया, अब इसको कहते हैं वेलिनीन, सॉरी वेलिन। मैं कह रहा हूं वो बोलने में जैसे ऊपर से नींद आ रहा था ना, तो वैसे ही याद हो जाता है। तो वेलिन, ग्लाइसिन, ठीक है, एलेनिन, ये वेलिन, इस तरीके से चलता है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ओके। अब समझो वेलिनिन का भैया अगर स्टार्टिंग में देखें तो थ्री क्या है, वेल, और ये क्या हो जाएगा वी, ये क्या हो जाएगा वी। जरा लिख देना एक बार कमेंट सेक्शन में, लिखो जल्दी ग्लाइसिन, जल्दी कमेंट सेक्शन में लिखो ग्लाइसिन, <coughs> एलेनिन, जल्दी लिखो भैया कमेंट सेक्शन में, ग्लाइसिन, एलेनिन, वेलिन, जल्दी लिखो जल्दी, वेलिन लिखागा भैया कमेंट सेक्शन में सब लिखना जरूरी है। चलो अब आ जाते हैं आगे, अब आते हैं ल्यूसीन। क्या जाते हैं, ल्यूसीन। ठीक है सर, ठीक है सर, मजा आएगा। देखो ल्यूसीन में क्या हो जाता है सर, थोड़े से ग्रुप में चेंजेस है, एक कार्बन और आएगा बीच में, ये। अब ये जो आ गया ये हो गया ल्यूसीन। देखिए बाकी सब सेम, सी एच टू आया, फिर सी एच आया और उससे दो सी एच थ्री जुड़े हुए, तो इसको कहते हैं ल्यूसीन। इस पे भी हैशटैग है भैया, ध्यान रखना है। ल्यूसीन स्टार्टिंग है थ्री वर्ड एल ई यू और भैया कैपिटल एल। ये देखो क्या है, ल्यूसीन, जल्दी ल्यूसीन जल्दी। फिर आता है सर आइसोल्यूसीन। आइसोल्यूसीन क्या फर्क आ रहा है आइसोल्यूसीन में बताता हूं सर। ये जो एक सी एच थ्री यहां जुड़ा है ना, इसको यहां से हटा के यहां लगा देंगे, ये देखो, बस ये ये कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आइसोल्यूसीन। मतलब मैंने थोड़ा स्ट्रक्चर को बदल दिया इधर उधर। अरे यार ये आपका चला गया आइसोमेरिज्म में, इसलिए आइसो वर्ड आ गया। सेकेंडरी टाइप्स नहीं दिख रहा है, इसलिए आइसो वर्ड आ गया। पहले क्या था अपना, प्राइमरी था तो ल्यूसीन, अब आ गया आइसोल्यूसीन। ठीक है, तो अब इसमें क्या होता है, देखो ल्यूसीन का पहले अपन ले रहे थे एल ई यू, तो ल्यूसीन का इस बार एल ई लेंगे और आइसो का आई ले लेंगे, तो ये हो जाएगा I L E और कैपिटल आई और कैपिटल आई। जल्दी लिखिए भैया दोनों को कमेंट सेक्शन में, दोनों को कमेंट सेक्शन में लिखेंगे भैया जल्दी, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन जल्दी लिखेंगे, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन जल्दी। हो गया, हो गया, हो जाए तो बताइएगा जरूर। ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन जल्दी, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन लिख दिया। चलो अगले पे चलते हैं। ये देखो फिर क्या आ रहा है सर, फिर देखिए ग्रुप चेंज हो गया, ये इतना बड़ा ग्रुप आ रहा है। ये अगर आ गया तो इसको कहते हैं आर्गेनिन। ये भी देखिए हैशटैग लगा है सर, आर्गेनिन, क्या कहेंगे इसको, आर्गेनिन। तो आगे के तीन वर्ड ले लेते हैं, ए आर जी, ये देखिए, और यहां पर सिर्फ आर से सिंबल इसका बताते हैं। पता है पहले के जो तीन चार थे वो जरा इंपॉर्टेंट, और एक ये लाइसीन, लाइसीन भी इंपॉर्टेंट है। मैं स्टार मार्क करते हुए चल रहा हूं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइसीन। ठीक है, लाइसीन में देखा जो ये, ये लगा रहेगा आर की जगह पे, बाकी तो remaining the same sir, remains the same sir, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखिए बस यहां पर चेंज होता है, तो यहां पर अगर ये लग गया तो लाइसीन एल वाई एस, और भैया यहां पर के से बताते हैं, किससे बताते हैं, के से। जरूरी नहीं फर्स्ट लेटर से मैच कर रहा है इसलिए उस तरीके से चल रहे हैं। अब ये ग्लूटामिक एसिड सुना होगा इसका नाम, कभी तो सुना होगा कहीं ना कहीं किसी के प्रिस्क्रिप्शन वगैरह पे कहीं ना कहीं तो सुना होगा, ग्लूटामिक एसिड। ये देखो मैंने कहा था ना इनके अलावा भी फंक्शनल ग्रुप आ सकते हैं, तो देखिए इधर भी फंक्शनल ग्रुप आया, इधर भी फंक्शनल ग्रुप तो आ सकते हैं। इसका जी एल यू और सिंबल ई, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर आता है एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड, ये देखिए बाकी सब सेम, ये लग जाएगा। देखो इसमें भी फंक्शनल ग्रुप है कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये हो जाएगा ए एस पी, और इसको भैया डी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, डी से, इसका सिंबल है, वन लेटर कोड। फिर आता है ग्लूटामाइन, क्या आता है? ग्लूटामाइन, ये भी इंपॉर्टेंट है। ग्लूटामाइन में ये स्ट्रक्चर होता है, ये लग जाएगा इसकी जगह पे यहां पे, और इसको जी एल एन या फिर क्यू या फिर क्यू। इसमें ये चार इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं भी करते हो तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। जल्दी ले लो, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, <coughs> जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी फटाफट फटाफट हो जाए तो बताइएगा जरूर, <coughs> हो जाए तो बताइएगा जरूर। डन हो गया, पक्का कर दिया, ठीक है सर। यहां देखो, अब देखिए आ, इसमें मैं इतना ज्यादा नहीं बोलूंगा, इस वाले पेज पे कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे एस्परागिन, क्या है? एस्पारागीन, ठीक है, या फिर इसको ये भी बोल सकते थे एस्परागीन, ठीक है, उसमें ये लगा होता है, ये होता है ए एस एन और आपका एन। बस मैं आपको सारे दिखा रहा हूं, लेकिन फिर ये थेरोनिन है ना, थायरोनिन, ये भी बोल सकते हैं, ये थोड़ा स्टार हैशटैग लगा हुआ है, थोड़ा ध्यान रखना। ये हो जाएगा टी एच आर टी। फिर आता है सीरीन, ठीक है, ये लगा रहेगा एस सी आर और अपना एस। उसके बाद आ जाएगा साइटीन, ठीक है, साइटीन, ये लगेगा एस एच, थायो ग्रुप लगा हुआ है इसमें, सी वाई एस और सी। फिर इधर आ जाता है मेथिनोनिन, ठीक है, ये वाला ग्रुप लगा हुआ है, और उसके बाद एम ई टी और ये अपना आ गया एम। तो ये जो है सर, ये वाले आपको सिर्फ पढ़ लो, ये अगर याद नहीं भी रहेंगे तो भी चल जाएगा। लेकिन जिस जिस पे मैंने स्टार मार्क कराए थे पहले पेज के फोर, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो अच्छे से जल्दी, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो। ये सब अल्फा अमीनो एसिड्स हैं, ये वाले चार, ये चारों याद होने चाहिए आपको, नाम याद होने चाहिए, थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर और उसके थोड़े बहुत सिंबल याद, ये चार याद होने चाहिए, जल्दी देखो। और भाई ये वाले ऊपर के चार, ये आइजो वाला छोड़ भी दोगे तो भी, लेकिन अगर ये वाला याद है तो ये भी लगभग याद हो जाएगा। तो ये चार और इसके बाद वाले पेज पे चार, ये चार आठ तो याद होने चाहिए, ये बहुत जरूरी है। उसके बाद ये आते हैं सर, यहां पर भी कोई दिक्कत नहीं अगर ये भी याद <coughs> नहीं रहते हैं तो, बस समझो। पहला फिनाइल एनालीन, ठीक है, फिनाइल एलानिन ये होता है, ठीक है, आपको याद हो तो एलेनिन, एलेनिन में सी एच थ्री लगा था, तो अब उसमें फिनाइल ग्रुप जुड़ गया तो क्या हो गया, फिनाइल एलेनिन। ये भी हैशटैग है, पी एच ई और अपना एस से डिनोट करते हैं। यहां जाइए, थायरोसिन, ठीक है, दिख रहा है ये, ये टी आई आर और वाई से। अब इधर पे ट्राइपोटोफेन, ठीक है, ये ग्रुप होता है टी आर पी और डब्ल्यू। इधर आ जाइए, हिस्टिडीन, ये जुड़ा होता है एच आई एस और अपना एच। इधर पे प्रोलीन, ये जुड़ा होता है पी आर ओ, प्रो, बहुत ज्यादा प्रो है। तो ये आपके टोटल 20 अमीनो एसिड्स, ये आपके टोटल 20 अमीनो एसिड्स हो गए, 20 अमीनो एसिड्स हो गए ये आपके टोटल 20 अमीनो एसिड्स। कितने हो गए टोटल 20 अमीनो एसिड्स हो चुके हैं। देख लीजिए एक बार फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी, पक्का लिख लिया? चलो एक बार स्क्रीनशॉट लो, जल्दी लो स्क्रीनशॉट, जल्दी, ठीक है, ले लिया। अब सुनो, मैंने अभी आपको बताया 20 अमीनो एसिड्स होते हैं, होते हैं ना। अब पता है इसमें क्या होता है, बताता हूं सर। टेन टेन के पेयर होते हैं, ये 10 अमीनो एसिड्स, ये 10 अमीनो एसिड्स, ठीक है, बात को समझना, 10 अमीनो एसिड्स, 10 अमीनो एसिड्स, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर लिखूं बेटा 10 अमीनो एसिड्स होते हैं इसेंशियल अमीनो एसिड्स, अभी मैं आपको बताऊंगा एसेंशियल अमीनो एसिड्स क्या होते हैं, और 10 अमीनो एसिड्स जो होते हैं वो होते हैं नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। ये, ये दो कैटेगरी आपको इसमें याद रखनी है। आपके पास टोटल 20 अल्फा अमीनो एसिड्स होते हैं जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, जिसमें से आपके पास 10 अमीनो एसिड्स होते हैं इसेंशियल अमीनो एसिड्स और 10 अमीनो एसिड्स होते हैं नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। पहले बताइए इतनी बात क्लियर है कि नहीं? इतनी बात में कोई तकलीफ हो तो बताइए। मेरे हिसाब से इतनी बात में तो कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। <coughs> बिल्कुल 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 101% क्लियर होना चाहिए, कोई घबराने वाली बात इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। बताओ भाई, कोई भी तकलीफ वाली बात हो तो बताइए, मेरे हिसाब से तो ये बात क्लियर होनी चाहिए। डन, पक्का?
कंफर्म कंफर्म कंफर्म, जल्दी बताइए। हो गया पक्का? ठीक है, अब सुनो सर, ये जो हैशटैग आपको दिखा हुआ था, मिला था सर, वो हैशटैग का मतलब था, उनको कहते हैं ये वाले थे हैशटैग वाले, वो जितने पे भी हैशटैग लगा हुआ था ना ऐसा, वो सब थे इसेंशियल अमीनो एसिड्स, सारे इसेंशियल अमीनो एसिड्स थे सर वो, बिल्कुल। क्या थे? इसेंशियल अमीनो एसिड्स, याद रखिएगा। क्या थे वो? इसेंशियल अमीनो एसिड, जिस पे भी स्टार लगा हुआ था। मैं भी बताऊंगा इसेंशियल अमीनो एसिड्स क्या होते हैं और नॉन इसेंशियल्स क्या होते हैं। देखो ये वेलिन, ल्यूसीन, आइसोल्यूसीन, ये अर्जिनिन, लाइसिन, बस थ्योरिनिन, और ये फिर मिथ्योनिन, उसके बाद ये फिनाइल एनिलीन, ये ट्रिप्टोफेन और ये हिस्टिडीन, ये सब आपके क्या थे? इसेंशियल अमीनो एसिड्स, जिन पे क्या लगा हुआ था? स्टार मार्क करके लगा हुआ था। क्या लगा था? स्टार मार्क करके लगा हुआ था भैया, हैशटैग जिसको कहते हैं। इनको क्या कहते हैं अपन? इसेंशियल अमीनो एसिड्स। क्या कहते हैं सर? Essential amino acids. मैं भी आपको बताऊंगा इसेंशियल अमीनो एसिड्स क्या होते हैं और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड्स भी क्या होते हैं। पहले इतना नोट डाउन कर लो जल्दी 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 जल्दी, <coughs> पक्का। अरे अभी अपन बात करेंगे इसेंशियल क्या होते हैं और नॉन इसेंशियल क्या होते हैं। वैसे तो अमीनो एसिड्स जो होते हैं तीन पार्ट में और क्लासिफाई करते हुए चलते हैं। एक होता है एसिडिक अमीनो एसिड, ठीक है, फिर एक होता है बेसिक अमीनो एसिड, और तीसरा होता है न्यूट्रल अमीनो एसिड्स। बात समझ पा रहे हैं? बात समझ पा रहे हो क्या कह रहा हूं? एक होता है एसिडिक अमीनो एसिड्स, एक होता है बेसिक अमीनो एसिड्स, और एक होता है भैया न्यूट्रल अमीनो एसिड्स। ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो आपके तीन टाइप के अमीनो एसिड्स देखने को मिलते हैं, three type of amino acids आपको देखने को मिलते हैं। और वहां पे भी दो कैटेगरी है, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। उसको तो मैं बताऊंगा, अभी मैं उसको इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि उसका मेरे को काम है, ठीक है। अब सुनो, amino acids are classified as acidic, basic और न्यूट्रल। अब भैया ये पता किस पे डिपेंड करेगा? मैंने कहा फलजी, अरे इधर आता, इधर इधर जल्दी, क्या पढ़ाया था मैंने? अमीनो एसिड में कार्बोक्सिलिक एसिड भी है और NH2 group भी है, यही है क्या नहीं है? बिल्कुल सर। ये वाला जो ग्रुप है ये बेसिक नेचर बताता है, और ये वाला जो ग्रुप है ये बताता है एसिडिक नेचर। तो भैया सिंपल सी बात, अगर वहां पर एसिडिक ग्रुप और बेसिक ग्रुप बराबर हैं तो भैया वो न्यूट्रल में चला जाएगा। तो वो कहां चला जाएगा? न्यूट्रल में चला जाएगा। देखो, depending upon the relative number of amino acids और carboxyl group in their molecule, in their molecule, मतलब एक मॉलिक्यूल में अमीनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, उससे डिपेंड किया जाता है वो एसिडिक होगा, वो बेसिक होगा या फिर वो न्यूट्रल होगा। मैंने कहा सही बात है, मैंने कहा ठीक है <coughs> कि वो एसिडिक होगा कि वो बेसिक होगा कि वो न्यूट्रल होगा, वो तब डिसाइड किया जाएगा। मैंने कहा ठीक है। तो अब देखो, अगर equal number of amino and carboxylic group है, मतलब आपके पास एक कार्बोक्सिलिक एसिड है और एक अमीन ग्रुप है, तो भैया उसको फिर अपन न्यूट्रल बोलेंगे। उसको फिर क्या बोलेंगे अपन? मेक इट्स न्यूट्रल। तो उसको अपन क्या कहेंगे? न्यूट्रल। अगर क्या है equal number, equal number of amino और कार्बोक्सिलिक ग्रुप है तो उसको अपन क्या कहेंगे? न्यूट्रल है, ठीक है। लेकिन अगर यदा कदा और सर्वदा अगर अमीन वाले ग्रुप बढ़ गए तो भैया बेसिक हो जाएगा, तो वो अमीनो एसिड बेसिक कहलाएगा। More number of amino than carboxylic group makes it basic, तो फिर वो बेसिक हो जाएगा। तो फिर क्या हो जाएगा? वो बेसिक हो जाएगा। और अगर, अगर भैया कार्बोक्सिलिक <coughs> अगर कार्बोक्सिलिक वाले बढ़ गए, जैसे देखा था ना अपन ने पीछे दो तीन एग्जांपल, आ, दो तीन एग्जांपल, जैसे इसमें अमीन ग्रुप आ गए तो ये बेसिक में चले आएगा क्योंकि अमीन ग्रुप दो हो जाएंगे पीछे। और ये देखिए एस्पार्टिक एसिड में कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड क्या था, ज्यादा हो गए थे, ज्यादा हो गए थे तो भैया फिर वो काय में चले आएगा, एसिडिक में चले आएगा, इस तरीके से। तो देखिए more carboxyl group as compare to amino group makes it acidic, तो फिर वो काय में चले आएगा, एसिडिक में चले आएगा। तो मैंने कहा बिल्कुल सही बात है, बच्चों वाली बात कर दी सर ये तो, कि अमीनो एसिड्स कितने टाइप के हो रहे हैं भैया हमारे अभी, तीन टाइप के। कौन कौन, एक बार और चिल्लाएंगे, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल, ठीक है। एसिडिक में कार्बोक्सिलिक ग्रुप अगर बढ़ गया तो, बेसिक में अमीन ग्रुप बढ़ गया, और अगर दोनों बराबर है तो फिर क्या कहेंगे अपन, न्यूट्रल अमीनो एसिड। चलो जल्दी फटाफट कर लो स्क्रीनशॉट, फटाफट स्क्रीनशॉट कर लो जल्दी, एक नंबर तरीके से स्क्रीनशॉट ले लेंगे। हो गया, डन, पक्का, लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए तो हो गया ये, समझ गए तीन कैसे। अब अपन का लास्ट बस sir, sir last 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 कि जो अमीनो एसिड्स हैं उनको दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है। कितने पार्ट में? दो पार्ट में। क्या कहते हैं वो दो पार्ट? एक था इसेंशियल अमीनो एसिड्स और एक था non essential amino acids. ये था भाई, ये दो थे अपन के पास, एक था इसेंशियल अमीनो एसिड्स और एक था अपने पास नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। अब देखो सर, जो हमारी, ठीक है, देखिए प्यार से देखिएगा तो बहुत जल्दी समझ में आएगा, ठीक है, जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज हो जाते हैं, जो हमारी बॉडी में क्या हो जाते हैं, सिंथेसाइज हो जाते हैं, बात समझ रहे हो, जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज हो गए उसको अपन कहते हैं नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। क्या कहते हैं? नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। क्योंकि भैया बॉडी में बन गए तो बाहर से नहीं चाहिए, फिर अब वो हमारे लिए एसेंशियल नहीं, क्योंकि हमारी बॉडी खुद बना रही है। लेकिन जो बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते तो भाई उनको कहीं से तो लेना पड़ेगा, वो हमारी बॉडी की डिमांड है, तो उसको अपन कहते हैं एसेंशियल अमीनो एसिड्स। बस, तो the amino acids which can be synthesized in, uh, in the body are known as non-essential amino acids. On the other hand, those which cannot be synthesized in the body and must be obtained through diet. कहां से लेना पड़ेगा भैया? डाइट से लेंगे, जब बॉडी नहीं बना रही तो बाहर से लेना पड़ेगा। Are known as essential amino acids marked with hashtag in table. चलिए, काय में हैशटैग के माध्यम से आपको बता दिए गए वो एसेंशियल अमीनो एसिड्स थे जो मैंने आपको बताए थे ना, वो सब अपन को डाइट के थ्रू लेने पड़ते भाई, ये इसलिए इस पे स्टार्क भी लगा दिया है। ये अमीनो एसिड्स के क्या हैं भैया, क्लासिफिकेशन से। जल्दी देखो, जल्दी देखो, जल्दी, बढ़िया क्लासिफिकेशन से अमीनो एसिड्स के, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। हो गया, डन, पक्का, कंफर्म ना? ठीक है। तो ये बात आपको थोड़ा पता होना चाहिए। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा डन, एक नंबर बात समझ गए, कोई प्रॉब्लम की बात यहां तक नहीं आने वाली, कोई भी प्रॉब्लम की बात यहां तक नहीं आने वाली। मैंने कहा ठीक है, बढ़े आगे, आगे बढ़े कि नहीं बढ़े ये बता दो। ठीक है सर, बढ़ जाते हैं, फटाफट खत्म करते हैं, सटासट आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, बढ़े आगे, यस सर, बस सर समाप्त। तो आज मैंने आपको बताया sir ji protein high molecular mass structure होता है, किससे बनता है, उसकी फंडामेंटल यूनिट होते हैं अमीनो एसिड्स। फिर आज अपन ने बात करी है अमीनो एसिड्स पे, कैसे होते हैं, उसके पास अमीनो ग्रुप भी होता है, कार्बोक्सिल ग्रुप भी होता है। ऐसे अपन के पास कई सारे टाइप के अमीनो एसिड्स होते हैं, 20 अमीनो एसिड्स, जिसमें 10 एसेंशियल्स और 10 नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स। फिर हमने ये भी देखा कि अमीनो एसिड्स को तीन पार्ट में और क्लासिफाई किया जाता है, आपके acidic amino acids, neutral amino acids और आपके भैया कौन से? बेसिक अमीनो एसिड्स। ये सब मैंने आपके सामने आज बता दिया है। कोई तकलीफ हो तो एक बार बता दो। सारे स्क्रीनशॉट ले लिए थे कि एक और बार लेने? चलो एक बार फटाफट देख लो। ये आपके एसेंशियल और नॉन एसेंशियल, ये आपके एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल अमीनो एसिड्स, ये आपके डायग्राम्स के साथ 11 से 15, 6 से 10, 1 से 5। जल्दी। ये आपका कि उनका नाम उनकी प्रॉपर्टीज के बिहाफ पे रखा है, <coughs> ठीक है। ये आपका ये पूरा अमीनो एसिड समाप्त करवा दिया है, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। बढ़िया, मजेदार और लाजवाब, एक नंबर। कैसे सर? एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। बस आपको लगे रहना है पूरी जान से, अपने आप काम होता जाएगा, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, जब नहीं आने वाली तो फिर तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। डन, एक तरफा। कैसे सर? एक तरफा बोले तो झकास तरीके से। कैसे सर? झकास तरीके से, लाजवाब। कैसे? लाजवाब। मैंने कहा ठीक है सर, तो आगे बढ़े, आगे बढ़े क्या नहीं? जल्दी बता दो, आगे बढ़े कि नहीं? पक्का आगे बढ़ जाए? ठीक है सर। तो फाइनली यहां पर वीडियो को क्या करेंगे, कंक्लूड करेंगे। हो गया, कोई डाउट्स तो नहीं है? अगर डाउट हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, जिससे मुझे पता चल जाए क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या नहीं बन पा रहा है और क्या क्या दिक्कतें आपको देखने को मिल रही है। पक्का क्लियर है? तो अपन आज यहीं पर समाप्ति की तरफ चलेंगे और आज का लेक्चर को यहीं पर एंड करेंगे। बस भाई लगे रहो, क्योंकि पूरा Magnet Brains आपको 100% क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहा है बढ़िया और शानदार तरीके से। कैसे सर? बढ़िया और शानदार तरीके से। आप सभी जानते हो Magnet Brains के दो चैनल हैं, रुक जाइए रुक जाइए, Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक आपका हिंदी मीडियम। जी हाँ, एक इंग्लिश मीडियम और आपका हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे cbsE और दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाते हैं। वहीं जब बात होती है हिंदी मीडियम की तो cbsE दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इसको भी कवर किया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश ये भी करवाया जाता है शानदार और मजेदार तरीके से। साथ ही साथ E-Notes, ई बुक्स ये भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। कहां पर भैया? आपको सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखना है, एक लिंक मिलेगी, फटाक से क्लिक करो, सटाक से उठा लो, बढ़िया काम हो जाएगा, एक नंबर, 100% वॉच फ्री, एक नंबर मजा आने वाला है। कैसा मजा आने वाला है? एक नंबर मजा आने वाला है, बिल्कुल शानदार तरीके से। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन, मैंने कहा मान लेते हैं, बढ़िया चल रहा है। तो मैंने कहा सर जी लाइक और शेयर बराबर करते चलना, और साथ ही साथ अगर आप देखें तो किसी ने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कोई भी ऐसी चीज़ जो आपसे नहीं बन रही होगी या अगर आपको सारी चीज़ पता नहीं चल पा रही होगी कि कब लाइव चालू हो रहा है, कब आपके रिकॉर्डेड, तो वो सब आपको मिलने लगेंगे। कल से सारे रिकॉर्डेड का टाइम और लाइव का टाइम आपको पता चल जाएगा इसके बढ़िया तरीके से। अब अगर मैं आगे बोलूँ तो प्लीज़ आप लोग चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पर जाके भी सारे लेक्चर्स का लुत्फ उठा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। लेकिन लेकिन वहां पर आपको बढ़िया तरीके से एड फ्री सब कुछ मिल जाएगा प्लेलिस्ट के फॉर्म में, जो वाईटी पे भी मिल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वाईटी पे देखना चाहे तो वहां भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अब कल सर, कल क्या आने वाला है बेटा, इसी के आगे अभी टॉपिक नहीं बताऊंगा, टॉपिक तो कल ही पता चलेगा। तो फिर तब तक के लिए सर बाय बाय, कल मिलते हैं बढ़िया शानदार तरीके से और इसको खत्म करेंगे एक तरफा तरीके से। कल कितने बजे? सेम टाइम सेम जगह। चलिए okay, bye bye, take care, जय हिंद।